नमस्कार, मैं हूं praveen gautam। दोस्तों, पत्रकारिता के पनौती काल में, एंकरों के भक्ति काल में गजब का अमृत काल आ गया है। जिस मीडिया पर जिम्मेदारी है कि research के साथ जनता के मुद्दों पर सरकार से सवाल किए जाएं, उस मीडिया पर research करके वीडियो बनाए जा रहे हैं। सरकार की भक्ति में मीडिया के प्रोपेगेंडा को एक्सपोज किया जा रहा है। research करने वाले यूट्यूबर एंकरों को एक्सपोज कर रहे हैं कि हमारे देश का मीडिया देश की जनता को किस तरह बेवकूफ बनाता है। dhruv rathee ने एक बार फिर कमाल का वीडियो बनाया है, जिसमें Modi सरकार के साथ मीडिया को पूरी तरह एक्सपोज किया गया है किसानों को बदनाम करने को लेकर। आपको याद होगा कि जब MSP के मुद्दे पर किसानों ने आंदोलन की दोबारा शुरुआत की तो sudhir chaudhary और sushant sinha सहित कई एंकरों ने बाकायदा विश्लेषण किया कि किसानों की MSP की मांग क्यों नाजायज है और कैसे देश की अर्थव्यवस्था चरमरा सकती है। dhruv rathee ने नए वीडियो में ऐसे एंकरों को पूरी तरह एक्सपोज किया है। पहले मैं आपको दिखाता हूं कि sushant sinha और sudhir chaudhary ने क्या दिखाया था। ये sushant sinha देखिए एक तरह रोते हुए प्रतीत हो रहे हैं, दुहाई दे रहे थे सरकार के लिए कि किसानों के भ्रम में नहीं आना है, ये मांग बिल्कुल नाजायज है, और कह रहे थे कि MSP की कानून गारंटी असंभव है और कुल मिलाकर 17 लाख करोड़ रुपए खर्च हो जाएंगे, देश बर्बाद हो जाएगा, फला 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 तरह का प्रोपेगेंडा इन्होंने फैलाया। उसके बाद sudhir chaudhary क्या कहते हैं? sudhir chaudhary बताते हैं कि अगर MSP लागू हो गई, कानूनी जामा पहना दिया, तो ऐसी महंगाई आ जाएगी कि देश बर्दाश्त नहीं कर पाएगा। इस तरह देश की जनता को डराया गया, किसानों को बदनाम किया गया कि ये हरियाणा पंजाब के कुछ किसान ही बवाल काट रहे हैं, इसके अलावा देश के असली किसान अपने खेत में हैं, ये सारा प्रोपेगेंडा है। अगर MSP की मांग मान ली गई तो देश बर्बाद हो जाएगा। ये विश्लेषण किया sudhir chaudhary जैसे अपने आप को विश्लेषण का अमिताभ बच्चन बताने वाले एंकर ने। तो sushant sinha डराते हैं कि 17 लाख करोड़ रुपए का खर्च आ जाएगा। sudhir chaudhary देश की जनता को डराते हैं कि अगर MSP को अनिवार्य किया गया तो आपके घर भयंकर महंगाई आ जाएगी, देश झेल नहीं पाएगा। लेकिन dhruv rathee ने दोनों के वीडियो की, दोनों के एजेंडे की पोल खोल दी है। dhruv rathee ने अपने वीडियो में जानकारी देते हुए बताया कि इंडियन एक्सप्रेस की एक research आई थी, उसमें बताया गया कि 21,000 करोड़ रुपए अतिरिक्त खर्च आएगा जो पहले से खर्च चल रहा है, कोई बहुत बड़ी कयामत नहीं आ जाएगी। देश के किसानों का अगर शोषण किया जाता है, उसको रोकने की जिम्मेदारी सरकार की है, तो 21,000 करोड़ रुपए कोई बहुत बड़ी रकम नहीं होती सरकार के लिए। तो ये जो मिस इंफॉर्मेशन फैलाई गई इंडियन एक्सप्रेस के इस आर्टिकल में आप देख सकते हैं कि 10 लाख करोड़ का जो खर्च बताया कई सारे एंकरों ने, वो गलत जानकारी है। हालांकि sushant sinha तो 17 लाख करोड़ बताते हैं। तो ऐसे एंकरों की पोल खोलती है इंडियन एक्सप्रेस की रिपोर्ट और dhruv rathee का ये वीडियो। जहां तक जनता के लिए महंगाई की बात है, अगर किसानों को MSP नहीं भी मिल रही है तो जनता की कौन सी बल्ले बल्ले है। किसानों से सस्ता खरीद कर जनता को महंगा ही बेचा जा रहा है। dhruv rathee इस वीडियो में यही पोल खोलते हैं और सेब का उदाहरण देते हैं।
हिमाचल में जो सेब खरीदती है अडानी की कंपनी, 12-15 रुपए किलो सेब खरीदकर जब जनता को बेचे जाते हैं 200-250 रुपए किलो, तो क्या जनता के लिए वो महंगा नहीं हो रहा है? ना किसानों को लाभ मिल रहा है, ना उपभोक्ता को लाभ मिल रहा है। आगे dhruv rathee एक और उदाहरण देते हैं, स्वीट कॉर्न का उदाहरण देते हैं dhruv rathee. पैकिंग वाला आता है 100 ग्राम 25 रुपए का, यानी 250 रुपए किलो, और किसान उस पर कितना MSP चाहते हैं? सिर्फ 21 रुपए किलो। तो क्या देश की जनता बर्बाद हो जाएगी? देश की जनता 250 रुपए किलो स्वीट कॉर्न खरीदने को मजबूर है और किसानों को 21 रुपए भी नहीं मिल पा रहे। और एंकर विश्लेषण करते हैं कि अगर 21 रुपए दिए गए तो देश बर्बाद हो जाएगा, महंगाई देश झेल नहीं पाएगा। हकीकत यह है कि किसानों का भी शोषण हो रहा है, आम जनता का भी शोषण हो रहा है। MSP का मतलब है मिनिमम सपोर्ट प्राइस। किसी भी सरकार की जिम्मेदारी है, कोई मैक्सिमम नहीं मांग रहे, मिनिमम मांग रहे हैं किसान। पीएम Modi ने पहले खुद वादा किया था, बीजेपी के एजेंडा में शामिल है, उसके बावजूद किसानों का दमन किया जाता है। सोशल मीडिया पर आवाज उठाने वालों के अकाउंट बैन किए जाते हैं। ये सारे मुद्दे dhruv rathee ने अपने वीडियो में दिखाए हैं। अगर MSP को लेकर किसानों का कोई विरोध करता है तो आपको ये वीडियो उनको जरूर दिखाना चाहिए और dhruv rathee का MSP पर ये वाला वीडियो आपको जरूर देखना चाहिए। और जो भी लोग सवाल उठाते हैं किसानों को लेकर, MSP को लेकर, उन्हें भी ये वीडियो जरूर दिखाना चाहिए, जो फैक्ट के साथ हर सवाल का जवाब देता है। साथ ही dhruv rathee का ये वीडियो देखकर sushant sinha और sudhir chaudhary जैसे एंकरों को अगर थोड़ी शर्म आए तो चुल्लू भर पानी में, सॉरी मतलब इसका कोई फर्क नहीं पड़ना, शर्म वगैरह ऐसे एंकरों को आती नहीं है, तो ये लाइन कंप्लीट करने का कोई फायदा नहीं है, इनकी सेहत पर कोई असर नहीं पड़ता है, ये बिल्कुल शर्मिंदा नहीं होते हैं, क्योंकि प्रोपेगेंडा फैलाने के लिए ऐसे एंकरों को रोजाना नया टास्क और नया मुद्दा मिल जाता है। आप MSP के मुद्दे पर dhruv rathee के ऐसे वीडियो को लेकर क्या सोचते हैं और मीडिया जिस तरह ऐसे मुद्दों पर सरकार का सुरक्षा कवच बन जाता है, किसानों को बदनाम किया जाता है अपनी जायज मांगों को लेकर, कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें। अगर आप हमारी पत्रकारिता को पसंद करते हैं तो thanks के ऑप्शन का इस्तेमाल करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।